पंजाब में जो BJP की राजनीति है उसके लिए कोई जगह नहीं है, क्योंकि पंजाब ट्रेडिशनली एक ऑल इंडिया लेवल पे सिख माइनॉरिटी का एक क्षेत्र है।
नमस्कार, मैं भाषा और इस समय न्यूज़ क्लिक की टीम के साथ मैं हूँ patiala में। patiala में एक ऐसे लीडर से हम बात करने जा रहे हैं जो पेशे से डॉक्टर हैं, जिनका बहुत नाम है। यहाँ से वो सांसद रह चुके हैं, आम आदमी पार्टी से पहले जुड़े हुए थे और इस समय उनके बहुत गंभीर सवाल भी हैं। इस समय संयुक्त समाज मोर्चा जो चुनाव लड़ रहा है उससे भी उनका एसोसिएशन है। आपका न्यूज़ क्लिक में बहुत बहुत स्वागत है धर्मवीर गांधी जी। जी, अभी क्या मुद्दे हैं, क्योंकि पंजाब ने किसान आंदोलन हुआ, जिस तरह से किसान आंदोलन तेरह महीने जो दिल्ली की सरहद पे चला, उसके बाद हमें दिखाई दे रहा है कि पंजाब की राजनीति में वो मुद्दे नहीं दिखाई दे रहे हैं। पार्टियां हैं, वही परंपरागत पार्टियां हैं और उसी तरह से चेहरों के इर्द गिर्द राजनीति चल रही है। ऐसा क्यों आपको लगता है?
ये आपकी ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ठीक है कि इतना बड़ा आंदोलन जो जिसका सारी दुनिया स्तर पर चर्चा थी और जो अहम प्राप्ति करके आया था, एक ऐसी सरकार को झुका के आया था जिसके बारे में मशहूर था कि ये एक बार जो कर देते हैं वो जो कह देते हैं वो उससे वापस नहीं जाते। और कृषि संकट के बारे में जो यूरोप ने झेला, जो नॉर्थ अमेरिका ने झेला और जिसके कारण वहाँ का किसान तबाह हुआ, जो कॉरपोरेट एजेंडा था एग्रीकल्चर में, उसको शिकस्त देकर एक इतने बड़ा मूवमेंट के बाद जब पंजाब में किसान लौटे हैं तो ऐसे लगता था कि किसानों की राजनीति का वर्चस्व होगा, इनकी इनका ही दब दबदबा होगा, पर ऐसा नहीं हुआ क्योंकि किसान समय पर, एक तो आंदोलन बहुत लेट ख़त्म हुआ, उससे पहले जो अलग अलग परंपरागत राजनीतिक पार्टियां वो अपना वो अपना खेमा मजबूत कर चुकी थी, अपने काडर को सतर्क कर चुकी थी, ऑर्गेनाइज कर चुकी थी।
जो संयुक्त किसान मोर्चा था उसने ये फैसला भी किया था और हम देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में भी वहाँ टिकैत जी ने भी कहा कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, हम ये तय करेंगे कि एंटी BJP मूव बने। लेकिन यहाँ पर क्यों नहीं एंटी BJP या एंटी अकाली जो कॉल की अपेक्षा थी वो क्यों नहीं की गई?
हाँ, ये ये मुझे भी इस बात का सवाल है, मेरे मलाल भी है कि यहाँ एक प्रेशर ग्रुप की तरह क्यों हम नहीं अपना अपने आप को रख पाए। और हमारा आंदोलन था उसके दौरान ही ये सवाल खड़ा हो गया था, क्या हम उन्हीं पार्टियों के पीछे लगकर गिड़गिड़ाते फिरेंगे या उनके उनके झंडे उठाएंगे जिन्होंने हमारा ये हशर किया है। तो उस, उसके चलते ये किसानों को एक गुट में एक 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 पक्ष ऐसा ये था कि नहीं, हमें राजनीति में, क्योंकि जितनी जो विसंगतियाँ हैं वो राजनीति के कारण हैं, चाहे वो चाहे वो किसानों के साथ है, चाहे वो नौजवानों के साथ है, चाहे वो देश के साथ है, क्योंकि उनकी जड़ राजनीति है, तो ये इसका इलाज भी राजनीति द्वारा ही होगा। और क्योंकि राजनीति का एक रूप यही है कि आज जो प्रचलित रूप है और सबसे डोमिनेंट रूप है और जो सही भी लगता है कि शांतिपूर्ण रूट है, वो है पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स का।
दो सवाल बहुत सीधे से, पहले तो सबसे पहले कि जो महाराजा अमरिंदर जी हैं और जिन्होंने इतने समय पूरी उम्र Congress के साथ बिताई और अब modi जी के गुण गा रहे हैं, तो उनकी क्या चुनावी स्थिति आपको दिखाई देती है?
देखो, कैप्टन साहब का जो दूसरा ये चरण था उनके मुख्यमंत्री पद का, मैं आपको साफ बताना चाहता हूँ कि जो Congress मुक्त भारत का नारा है भाजपा का, और जो अकेला Congress मुक्त नहीं, सभी प्रकार प्रकार के विरोध से, सभी प्रकार के जो विलक्षण भारत की जो अलग अलग एंटिटीज़ हैं, वो रिलीजियस एंटिटीज़ हैं, वो नेशनल एंटिटीज़ हैं, वो वो लिंग्विस्टिक एंटिटीज़ हैं, वो कल्चरल एंटिटीज़ हैं, वो रेशियल एंटिटीज़ हैं नॉर्थ ईस्ट की, तो उन सभी को जो ख़त्म करके, उनको ख़त्म करके एक भगवा जो उसको रंग देने की कोशिश है और एक एकात्मक भारत बनाने की कोशिश है, और उससे बढ़कर एक हिंदू भारत बनाने की, हिंदू राष्ट्र बनाने की जो उनकी ये प्लान है, बड़ी लंबी प्लान है, जिसको हम सिविलाइजेशनल एजेंडा बोलते हैं, जो आरएसएस का है। तो उसके चलते मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ कि जो दूसरी पारी है कैप्टन साहब ने, वो BJP के लिए खेली खेली है, ना कि वो Congress के लिए खेली है।
मतलब Congress के भीतर रहते हुए BJP का काम कर रहे थे।
हाँ, Congress Congress का जितना उनको वर्किंग रिलेशनशिप है वो उन्होंने एंजॉय किया, वर्किंग रिलेशनशिप रखा है। बाकी जो पॉलिटिक्स की है, चाहे वो सज्जन कुमार, जब सज्जन सिंह जो विदेश मंत्री थे कनाडा के, वो आए, उन्होंने कहा तो खालिस्तानी से बात नहीं करूंगा, वो भी BJP का एजेंडा था। चाहे पाकिस्तान के खिलाफ लगातार जहर उगलने की बात हो, वो भी BJP का एजेंडा था। चीन के खिलाफ बोलने की बात हो, हालांकि इसका पंजाब के चीफ मिनिस्टर का क्या उसमें दखल है, क्या करेगा ये कोई चीफ मिनिस्टर स्टेट का, पर इसने इसने वो वही जो था ना, वो जिंग्विस्टिक जिंग्विस्टिक जो पोस्चर था वो इसने बरकरार रखा और हिंदुत्वी एजेंडे को इसने पंजाब में बढ़ावा दिया।
सवाल ये है कि Congress तो देख रही थी ना, सारा देश भी देख रहा था, और आज की तारीख में जो Congress के उम्मीदवार हैं मुख्यमंत्री के Channi, तो उनकी क्या स्थिति आपको दिखाई दे रही है? क्या कोई फाइट बैक है? और सीधा सवाल, क्या यहाँ से आपके हिसाब से अमरिंदर सीट निकाल रहे हैं?
नहीं निकाल रहे, नहीं, he is in troubled waters. लोग उनको, उनकी जो BJP में एंट्री है, जो सीधे वो BJP में गए हैं, और पंजाब में जो BJP की राजनीति है उसके लिए कोई जगह नहीं है, क्योंकि पंजाब ट्रेडिशनली एक ऑल इंडिया लेवल पे सिख माइनॉरिटी का एक क्षेत्र है और एक राज्य है जिसकी अपनी एक एंटिटी है, एक अपना विलक्षण उनका कल्चर कल्चर है, एक अपना इतिहास है, अपनी एक विरासत है। पंजाब का एक हमें अलग रूप से देखना होगा। पंजाब पंजाब नहीं है, पंजाब
तो आपका कहना है कि अमरिंदर जीतेंगे नहीं या मुश्किल है?
नहीं, नहीं जीतेंगे, मेरे अपना असेसमेंट है।
अब आ, आते हैं आम आदमी पार्टी पर। एक ज़माने में आप आम आदमी पार्टी का यहाँ पर चेहरा थे और काफ़ी गहरे आपके रिश्ते थे, फिर बहुत खटाई, बहुत अंतर्विरोध भी हुआ।
नेचुरली
तो आज की तारीख में जब आम आदमी पार्टी यह दावा कर रही है कि वह पंजाब में सरकार बना रही है, आप क्या देखते हैं, क्या चीज़ें उसके फेवर में गई हैं?
तो कोई एक तो फेवर में ये गया है कि लोगों ने 2014 में आम आदमी पार्टी को बहुत बड़ा समर्थन दिया, एक पार्टी ऑफ चेंज माना, हमारे जैसे लोग भी आकर्षित हुए। मेरा कोई बैकग्राउंड तो था नहीं ऐसा इलेक्टोरल पॉलिटिक्स का, पर हम आकर्षित हुए और हम लोग इसमें कूदे। हमें लगा कि देश की राजनीतिक दृश्य पे एक नया सूरज उग आया है, एक नई ठंडी हवा का एक झोंका आया है, तो हमें इस चेंज का हिस्सा बनना चाहिए, ना कि इसको साइड लाइन पे खड़ के देखना चाहिए, मेरे जैसे लोगों ने। फिर 2014 में पंजाब ने पहली बार किसी बाहरली पार्टी को, बाहरी पार्टी को ना सिर्फ चौबीस परसेंट सात, चौबीस पॉइंट सात परसेंट वोट शेयर दिया, बल्कि चार एमपी भी चुनकर भेजे, जबकि हिंदुस्तान भर में इनकी 400 सीट पर जमानत जब्त हो गई थी, खुद केजरीवाल नहीं जीत पाए थे। तो ये पंजाब के लोगों में जो पुरानी व्यवस्था, जो परंपरागत पार्टियां थी, इनके जो उन्होंने पंजाब के साथ
और आप पे भी उन्होंने भरोसा किया और आप भी एक बड़ा समर्थन आपको रहा।
यस, लोगों ने नेचुरली वो तो है, वो तो है ही, क्योंकि अगर किसी भी व्यक्ति विशेष के इलेक्शन जीतने या हारने में दो बा, दो दोनों बातें पूरी तरह महत्वपूर्ण है। एक जो आदमी इलेक्शन लड़ता है उसका अपना व्यक्तित्व, लोगों में कितना लोकप्रिय है, लोगों में कितना प्रासंगिक है, और दूसरा उस वक्त पार्टी का वो जो चरित्र है, जो पार्टी का नक्शा नक्श है, वो लोगों में क्या है।
फिर ऐसा क्या हुआ कि आप आम आदमी पार्टी के इतने आलोचक हो गए?
नहीं, आलोचक तो बहुत सिंपल सी बात है। इन्होंने चौदह में पार्टी में हमने इलेक्शन जीता और पंद्रह तक मैंने देख लिया कि ये जो बातें कहते हैं वो करते नहीं हैं, जो जो दिखते हैं वो है नहीं। और जितने मुद्दे थे सम, राजनीतिक और आर्थिक पारदर्शिता का, स्वराज का, इंट्रा पार्टी डेमोक्रेसी का, रिलीजियस पॉलिटिक्स ना करने का, रिलीजन के नाम पे, उन सभी मुद्दों पर ये कहने की बातें थी। ये दूसरी पार्टियों से भी एक कदम आगे थे, पीछे नहीं थे। Arvind Kejriwal ने जो बहुत ही घटिया राजनीति का शुरुआत किया है, या उसका उसको उसको उस, उस पर चला है ये, इसने पंजाब में बड़ा सांप्रदायिक सौहार्द है, कभी पंजाब में हिंदू सिख दंगा नहीं हुआ, बुरे से बुरे वक्त में भी कभी हिंदू सिख लड़े नहीं है, कोई हिंदू असुरक्षित असुरक्षित नहीं है। किसी भी राजनीतिक पार्टी ने तमाम चुनावी प्रचार में आज तक कोई ये मुद्दा नहीं उठाया। यहाँ तक कि अमरजीत सिंह, जब वो सिमरनजीत सिंह मान जी हैं, जो amritsar Akali Dal के, जो अक्सर ऐसे बयानों के लिए जाने जाते हैं, उन्होंने भी कभी ये नहीं कहा। वो भी एक भारतीय संविधान में यकीन रखते हैं और बड़ी अब वो राजनीति करते हैं संविधान के अंतर्गत रहकर, तो किसी ने मुद्दा नहीं उठाया। परसों Arvind Kejriwal ने, जो कि एक संवैधानिक पद पर बैठे हुए हैं, जिम्मेवार व्यक्ति हैं, जिनका एक वो पार्टी के नेता हैं, उन्होंने ludhiana में प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि मेरे पास एक हिंदू आया, मुझे कहने लगा कि प्रधानमंत्री की सुरक्षा के चूक के मामले को लेकर जो कुछ हो रहा है और जैसे वो चूक हुई है उसे लेकर पंजाब का हिंदू असुरक्षित है, अनसेफ है, डरता है। सो ये जो राजनीति है, हिंदू राजनीति, जो हिंदू कार्ड खेल रहा है, ये बहुत ही घटिया और इसका पंजाब के लोगों पे बहुत असर पड़ेगा। और हम और जितने भी जो समझदार लोग हैं,
अब आपने ये बात छेड़ी है तो एक चीज़ आखिरी और आप बताएं कि उन्होंने पंजाब में ही आके कहा कि एंटी कन्वर्जन कानून भी आना चाहिए, थोड़ा सख्त आना चाहिए, लेकिन उसके साथ डंडा नहीं चलना चाहिए। ये क्यों कहा, कहना पड़ा उनको?
ये इसलिए इसलिए कहा इस, इस, इसलिए कहा कि पिछली बार उनको पंजाब की तीन एरियाज हैं, दुआबा, माझा और मालवा।
क्या यहाँ पंजाब में क्या कन्वर्जन एक इशू है?
माझा के तरन तारण, amritsar और गुरदासपुर के एरिया में काफ़ी कन्वर्शन हुआ है, काफ़ी कन्वर्शन हुआ है, मतलब विजिबल है, कन्वर्शन विजिबल है। तो इसने इसको पता है कि कहाँ कौन सा मुद्दा उठाना है। तो ये जो हिंदी जो हिंदी बाहुल्य वाले एरियाज हैं, गुरदासपुर, पठानकोट, दीनानगर, वहाँ ये तिरंगा यात्रा निकालता है, वंदे मातरम, भारत माता की जय बोल के। जो बड़े शहर हैं जालंधर, amritsar, patiala, यहाँ जी शांति मार्च निकालता है। हालांकि पंजाब में कोई शांति नहीं है, शांति मार्च निकालने की जरूरत दिल्ली में थी, जहाँ बाहर से, बाहरी राज्यों से गुंडों ने आकर जिस तरह एनआरसी, सीएए और एनपीआर के आंदोलन में, शाहीन बाग के आंदोलन में, जामिया से लेकर आपको सब सब है, जो वहाँ जो मुसलमान भाइयों का कत्ल हुआ, इसके बाद तिरसठ एमएलए थे, उनके लिए दीवार बन के खड़े हो सकते थे कि आपको कौन लगाता हाथ, हम, हम देखते हैं, इनके, इनकी रक्षा हम करेंगे।
जी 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 जी।
वहाँ कुछ नहीं किया, वहाँ गया तक नहीं जब तक हाई कोर्ट ने झाड़ नहीं लगाई कि दिल्ली का मुख्यमंत्री कहाँ है। इनका कोई एमएलए, इन्होंने कोई सहायता नहीं की मुसलमान भाइयों की।
तो आप कह रहे हैं कि यहाँ पर भी ये इलाके के हिसाब से
बिल्कुल, Definitely, definitely.
कम्युनल पॉलिटिक्स कर रहे हैं,
He's, he is very sharp man. He is very, and this way, I think it is a, it is a mean way of doing politics. I would like to say that. It, it, it doesn't behave of a, it does, it, it, it does not behave of a, behave of a, a good politician or a statesman.
लेकिन पंजाब के लोग पसंद कर रहे हैं इसको, लेकिन पंजाब के लोग तो पसंद कर रहे हैं, तभी तो इतनी बढ़त है।
ये, ये तो अभी पता चलेगा ना कि पंजाब इसको पता है कि तो पंजाब में, पंजाब को जो इस बार जो एंटी इनकम्बेंसी है, पिछली बार अकालियों के खिलाफ थी ज़्यादा, तो Congress के खिलाफ नहीं थी। इस बार डबल एंटी, दोनों पार्टी के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी बहुत ज़्यादा है। क्योंकि जो पंजाब एक आदर्श देश का राज्य था, जो पंजाब सबसे खुशहाल था, प्रति व्यक्ति आमदन सबसे ज़्यादा थी, आज वो पंजाब नशे करता पंजाब है।
एक आखिरी सवाल, पंजाबियत की बात सब लोग कर रहे हैं, नरेंद्र modi जी से लेकर सारे लोग, तो पंजाबियत पर इतना दाव क्या है?
यस, देखो पंजाबियत की बात ये करते हैं, ये ना पंजाब को ये दो लोग अब पंजाब में आ गए हैं, एक Arvind Kejriwal और एक modi, और दोनों बात पंजाबी करते हैं, असल में पंजाबियत को ही ख़त्म करेंगे, ये पंजाबी ख़त्म करेंगे। इतना मैं कह सकता हूँ अपनी अब ऑनेस्ट ऑब्जर्वेशन, AAP has an edge at the moment as of today. Congress is gaining as compared to last three four days. Akalis are not that weak as one is, one presumes or one thinks about them. It is not. They have got fixed vote bank and plus the, जो उनके, जिनके लिए वो बदनाम थे, बातें कुछ पीछे छूट गई हैं, जो लोग की मेमोरी भी शॉर्ट होती है। और Dera factor is going to play a role. Hindu card is not going to, at least his Hindu card, because people will like to uh, associate with a higher Hindu than, than a lower Hindu. With modi, if, if, if at all they want, they will like to, they will like to go with modi. Why, why with Kejriwal?
वो बड़े बाप के साथ जाएंगे ना। So so this is the total scenario.
जी, बहुत बहुत शुक्रिया न्यूज़ क्लिक से बात करने के लिए। और निश्चित तौर पे जब इतने कार्ड्स दांव पे लगे हैं तो ये देखना बहुत दिलचस्प रहेगा कि पंजाबियत कहाँ रहती है, पंजाब के मतदाता कहाँ जाते हैं, और जिस तरह से हिंदू कार्ड या सांप्रदायिक कार्ड पंजाब की धरती पे खेला जा रहा है, ये आगे की राजनीति के लिए निश्चित तौर पे और हम सबके लिए एक खतरनाक सिग्नल है। Thank you.
बिल्कुल।